बरसात के मौसम में घर से मच्छर भगाने के लिए अपनाएँ घरेलू उपाय। बारिश के मौसम में गड्ढों, गमलों और खाली बर्तनों में पानी भरने के कारण मच्छर पैदा होने लगते हैं। इस मौसम में मच्छरों के कारण डेंगू, मलेरिया और चिकनगुनिया जैसी बीमारियाँ भी ज़्यादा फैलती हैं। अक्सर लोग मच्छरों से छुटकारा पाने के लिए mosquito repellent और स्प्रे का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन इनमें मौजूद केमिकल्स हमारे स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होते हैं। ऐसे में आप कुछ घरेलू उपाय करके भी मच्छरों से छुटकारा पा सकते हैं। आज के इस वीडियो में हम आपको मच्छरों को भगाने के कुछ आसान घरेलू उपाय बताने जा रहे हैं। नीम का तेल। नीम के तेल का प्रयोग करके भी मच्छरों से छुटकारा पाया जा सकता है। इसके लिए आप नीम के तेल को अपने शरीर पर लगा सकते हैं या फिर नारियल के तेल में नीम का तेल मिलाकर उसका दिया कमरे में जला सकते हैं। आप पुदीने के पत्तों का रस भी शरीर पर लगा सकते हैं। ऐसा करने से मच्छर दूर रहते हैं। कपूर का सेवन। कपूर का इस्तेमाल हम आमतौर पर पूजा में करते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि आप कपूर का इस्तेमाल करके मच्छरों से भी छुटकारा पा सकते हैं। इसके लिए बस कपूर को कमरे में जलाकर रख दें और 10 मिनट के लिए खिड़की दरवाजे बंद कर दें। ऐसा करने से सारे मच्छर भाग जाएंगे। लवेंडर का इस्तेमाल। लवेंडर एक बहुत ही अच्छा और खुशबूदार फूल है। आप लवेंडर का इस्तेमाल मच्छरों को दूर भगाने के लिए भी कर सकते हैं। इस फूल की तेज खुशबू से मच्छर दूर भागते हैं। मच्छरों से छुटकारा पाने के लिए आप लवेंडर के तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप लवेंडर के तेल को अपने शरीर पर लगा सकते हैं या पूरे कमरे में रूम फ्रेशनर की तरह छिड़क सकते हैं। नींबू और लौंग। आप नींबू और लौंग के इस्तेमाल से भी मच्छरों से छुटकारा पा सकते हैं। इसके लिए एक नींबू को आधा काट लें और इसके चारों तरफ लौंग खोसकर कमरे में रख दें। इस उपाय से मच्छर कमरे में नहीं आएंगे। लहसुन। आपको यह जानकर हैरानी होगी कि खाने में इस्तेमाल किए जाने वाले लहसुन से मच्छर से भी छुटकारा पाया जा सकता है। दरअसल लहसुन की गंध के कारण मच्छर दूर भागते हैं। मच्छरों से छुटकारा पाने के लिए आप लहसुन का रस अपने शरीर पर लगा सकते हैं या फिर लहसुन के रस का छिड़काव भी कर सकते हैं। डिस्क्लेमर: इस वीडियो के सुझाव सामान्य जानकारी के लिए हैं। इन सुझावों और जानकारी को किसी डॉक्टर या मेडिकल प्रोफेशनल की सलाह के तौर पर न लें। किसी भी बीमारी के लक्षणों की स्थिति में डॉक्टर की सलाह जरूर लें।
हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो अभी हमारी वीडियो लाइक करें, शेयर करें और हमारा Hashmi dot com channel subscribe करें। धन्यवाद।